आज हम बनाएँगे Papaya Shake. इसे Papaya Smoothie भी कहते हैं। पपीता बहुत ही गुणकारी फल होता है। इसमें बहुत ही ज़्यादा मात्रा में vitamin A, vitamin K, vitamin E अधिक मात्रा में पाया जाता है। पोटेशियम की और फाइबर की मात्रा तो बहुत अधिक होता है और ये बहुत जल्दी पच भी जाता है, इसीलिए बीमार लोगों को भी ये पपीता खाने की सलाह दी जाती है। हम बड़े तो खा ही लेते हैं पपीता क्योंकि हम लोग को बहुत ही पसंद आता है, पर बच्चे जो होते हैं उन्हें बिल्कुल नहीं अच्छा लगता, तो उन्हें आप इस तरह से Papaya Shake बना के दे सकते हैं। वो बहुत ही आराम से खुशी खुशी पी लेंगे और उन्हें पता ही नहीं चलेगा कि पपीता का सेक है। तो चलिए इस सुपर टेस्टी रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। तो एक पपीता ले लिया है, ये पका हुआ पपीता है। तो आज साइज़ आप अपने हिसाब से ले लीजिए, ये बहुत ही आसानी से मार्केट में मिल जाता है पपीता। तो बस अब इन्हें क्या करना है, इस तरह से मैंने धो के रखा हुआ था, बस अब इसे कट करके छील लेती हूँ। अब इन्हें आप स्लाइसेस में छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लीजिए। तो इस तरह से बहुत ही आसानी से इसका छिलका भी निकल जाता है। ये देखिए पतले पतले छिलके इस तरह से निकाल लीजिए छुरी की मदद से। आप चाहें तो आलू छीलने वाले से भी निकाल लीजिए और बीच वाले ये पोर्शन को मैं हटा दे रही हूँ। तो बस अब इसका मैं छोटे-छोटे पीस में इस, इस तरह से स्लाइसेस कट कर लूँगी। तो ये देखिए मज़ेदार लग रहा है ना, ये पपीता खाने में बहुत टेस्टी होता है। तो मैंने दो प्लेट एक पपीता में निकाला, जिसे कि मैं एक ऐसे ही खाऊंगी और एक का मैं प-, ये Papaya Shake बनाऊंगी बच्चों के लिए। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो अब सारे पपीता का जितना भी टुकड़ा है सबको मैं ग्राइंडिंग जार में डाल देते हैं। आप चाहें तो इसमें ड्राई फ्रूट्स डाल सकते हैं, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। वैसे आप चीनी और दूध डाल के बस इसे ऐसे ही सेक बना के पिला दीजिए, अच्छा ही लगेगा। अब इसमें डाल रही हूँ मैं आठ दस किशमिश धो के डाल दिया है, दो इलायची डाल रही हूँ ताकि इससे इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो इलायची ज़रूर डालें, बस छिलका हटा देती हूँ, उसका सिर्फ बीज डाल रही हूँ। तो ये देखिए इस तरह से। अब इसमें डाल देते हैं दूध। तो दूध मैंने एक गिलास लिया है, उसमें आधा अभी डाला है, आधा बाद में डालूंगी। अब इसमें डाल देती हूँ दो से तीन आइस क्यूब, ये पूरी तरह ऑप्शनल है, नहीं है तो कोई बात नहीं। बस अब इसे ग्राइंड कर लेते हैं। तो ये देखिए इस तरह से ये बहुत ही अच्छा स्मूदी बन के आ जाता है। तो अब इसमें मैं जितने बचे हुए दूध हैं वो डाल देते हैं, इसे भी चला लेते हैं। तो ये देखिए चलाने के बाद ये इस तरह से होता है। तो अब इसमें मैं डाल रही हूँ गुड़, आप चाहें तो चीनी डाल सकते हैं। ये पाउडर वाला गुड़ जो है बाज़ार में बहुत ही इजीली मिल जाता है। अब इसमें डाल देते हैं आधा गिलास पानी। अब सबको ग्राइंड कर लेते हैं। तो ये देखिए ये हमारा Papaya Shake बन के रेडी हो चुका है, है ना मज़ेदार। तो चलिए अब इसे सर्व करते हैं। तो एक ग्लास ले लेते हैं, आप कोई भी ग्लास ले लीजिए, क्या फ़र्क पड़ता है, स्वाद तो वही आने वाला है। तो बस सबको डाल देते हैं। देखिए लग रहा है ना बहुत ही स्वादिष्ट बन के आता है। अब इसमें एक एक आइस क्यूब डाल देते हैं, अगर है तो डालिए, नहीं है तो कोई बात नहीं। तो ये देखिए ये हमारा Papaya Shake बन के तैयार हो चुका है और बच्चे इन्हें पीने के बाद तो बहुत ही फ़ैन हो जाएंगे इस Papaya Shake का। तो ये रेसिपी कैसा लगा ज़रूर बताइए। Thank you for watching.